ये है सुप्रीम कोर्ट के वकील करुणेश शुक्ला जी, जो संत समाज से आते हैं। बचपन से खुद को आध्यात्मिक की दुनिया से जोड़ा और आज एक वकील के तौर पर पहले Ram Mandir और अब कृष्ण जन्मभूमि के लिए संघर्ष कर रहे हैं। नागा साधु का जीवन बिता चुके करुणेश शुक्ला जी को लोग नागास्वामी कुमार कार्तिकेयदास के नाम से भी जानते हैं। 24 की उम्र में इन्होंने वकालत शुरू की, लेकिन उससे पहले समाज के बीच नागा साधु और कथावाचक की भूमिका में रहे। वर्तमान में कृष्ण जन्मभूमि की कानूनी लड़ाई में शामिल है। इनसे जब ये पूछा गया कि क्या देश का मुसलमान खतरे में है, तो इन्होंने इस Hindu राष्ट्र भारत में हिंदुओं के अस्तित्व को खतरे में बताया। और जब इनसे Gyanwapi का भविष्य जानना चाहा तो इन्होंने क्या कुछ कहा, आप भी सुनिए और देखिए।
अगर किसी मुस्लिम लड़के से शादी करते तो उस पर आपका बड़ा बवाल मच जाता है।
आप इन लोगों से मैं एक सवाल पूछना चाहता हूँ जो ऐसा बोलते हैं कि आप कोई भी ऐसा दिखा दिए कि जो Hindu लड़के से शादी करके लड़की आई है, Hindu कभी उसको काट करके पैंतीस टुकड़ों में फेंक दिया हो, कभी ऐसा मुद्दा नहीं आ सकता है।
हम्म।
क्यों? क्योंकि वो एक घर वापसी कर रही है।
हम्म।
वो अपने जो दादा बाबा ने उसके धर्म को छोड़ दिया था उस खानदान में आ रही है, वापस आ रही है, उसका घर वापसी हुआ है, उसका धर्मांतरण नहीं हो रहा है।
जी।
धर्मांतरण लव जिहाद के थ्रू ऐसे होता है कि मतलब असुरक्षित Hindu इसलिए हो रहा है क्योंकि ये लोग Hindu लड़की को पहले उसको टारगेट करेंगे, उसका वीडियो बनाएंगे, उसके घर वालों को डराएंगे, एक्सटॉर्शन करेंगे, पैसे मांगते हैं बहुत ज़्यादा, और उसको शारीरिक रूप से आप अजमेर का कांड देखिए किस तरीके से Hindu लड़कियों को मतलब इतनी बुरी तरीके से अत्याचार हुआ उनके साथ, एक के बाद एक, एक के बाद एक, सुसाइड तक करना पड़ा।
हम्म। लव जिहाद से जुड़े कितने केसेस कोर्ट में अभी आपको लगता है कि अभी तक चल रहे हैं?
ऐसे तो पता नहीं कितने केसेस चल रहे हैं, लेकिन मैंने करीब सौ डेढ़ सौ केस करी है, मैंने खुद सौ डेढ़ सौ केस के करीब किया है और ऐसे लोगों को हेल्प किया है, निकाला है।
हम्म। जो आपने देखा है। हम्म। जी।
बाकी कितने चल रहे हैं भगवान मालिक है। अगर आप रिपोर्ट पढ़िए वहाँ का, आ, केरला का, तो शायद अड़तालीस हज़ार पर ईयर ऐसा कुछ करके, या एक रिपोर्ट है ऐसा वहाँ का, आप निकाल लेंगे तो हज़ारों की संख्या में हो रहा है।
हम्म। हम्म।
तो ये कि इसलिए नहीं हो रहा है कि मतलब ये, कि Hindu लड़कियों के केवल टारगेट करना है, उनका है कि गजवाए हिंद, मतलब Hindu जितना ज़्यादा Hindu लड़की उनके धर्म में जाएगी उतना ज़्यादा उनका धर्म का संख्या बढ़ेगा, उतना Hindu कमज़ोर होता चला जाएगा, Hindu की जनसंख्या कम होती चली जाएगी।
हम्म। जी।
अगर आपका Hindu वोट कम हो गया तो ऑटोमेटिकली उनका राज्य स्थापित हो जाएगा और कल भारत में तिरंगे की जगह हरा झंडा फहराना शुरू हो जाएगा।
हम्म।
तो ये लव जिहाद नहीं, ये एक बहुत बड़ा मिशन है जिसको वो लोग इम्प्लीमेंट कर रहे हैं।
जी।
कहीं ना कहीं मदरसों में ट्रेनिंग चल रही है, यहाँ ट्रेनिंग चल रही है, वहाँ चल, बड़े बड़े फंड आ रहे हैं।
हम्म।
तो ये एक बहुत बड़ा लेवल का षड्यंत्र है।
इस मिशन को फेल करने के लिए कानूनी तौर से नहीं, वैसे कैसे रोका जा सकता है?
अभी हम लोगों ने एक मूवी बनाई, उसमें मैंने एडवोकेट का रोल किया, लव जिहाद के अगेंस्ट में ही है वो।
हम्म। जी।
बच्चियों को मैं सजेस्ट करूंगा कि द कन्वर्जन मूवी देखिए, वो लव जिहाद का पूरा डिटेल बताएगा आपको।
जी। अगर बात हम Gyanwapi मस्जिद को लेकर करें, Gyanwapi विवाद को पूरा लेकर एक साल से भी ऊपर का वक्त हो चुका है। बहुत सारी स्टोरीज मैं उस पर बनाती हूँ कि अब कोर्ट से ये फैसला आया है, अब कोर्ट ने ये बोला है, Hindu पक्ष मुस्लिम पक्ष दोनों पक्षों को लेकर। लेकिन जब पहली बार जो तस्वीरें उसमें से साफ आई और वजू खाने से जो तस्वीर सामने आई, Hindu पक्ष ने उसे शिवलिंग बताया, महादेव का रूप बता दिया।
हाँ जी।
दूसरा पक्ष उसे फव्वारा बताने लगा, फाउंटेन। मैं सच जानना चाहती हूँ, हम जो सोच रहे हैं, Hindu लोग जो सोच रहे हैं कि वहाँ पे हमारे महादेव बसे हैं, और क्या Gyanwapi मंदिर में तब्दील हो जाएगी जो उसका अस्तित्व रहा है?
मंदिर में तब्दील हो जाना चाहिए,
हो पाएगा? हो जाना तो सब चाहते हैं, क्या ये पॉसिबल है?
है ना?
क्योंकि प्रैक्टिकली पॉसिबल है, क्योंकि कोर्ट में तो देखिए सबूत चलते हैं ना, इस कारण।
और देखिए, सबूत तो मैंने Ram Mandir में दे करके आप लोगों को दिखा दिया है।
जी।
और जिस तरीके से हम लोगों का पहले भी रहा है कि अयोध्या तो बस झांकी है, झांकी दिखाने के लिए होता है, मथुरा काशी बाकी है, तो अभी मथुरा काशी में भी दिखा देंगे, जो सबूत है, जो डॉक्यूमेंट है, वो सब दिखा देंगे, फिर आप हमें दे देना।
हम्म। हम्म, हम्म। जी। हम्म।
लेकिन ये जो रोड़ा अटकाने का काम है, प्लेसेज ऑफ वर्शिप एक्ट, पहले इसको ख़त्म करना पड़ेगा, क्योंकि उस समय जजमेंट में इसको कोट किया था इन लोगों ने, कहा था कि एक Ram Mandir को थोड़ा सा इसको हम इसके उसमें नहीं लेंगे, लेकिन बाकी मंदिरों के लिए इसको एग्जम्पशन नहीं दे सकते हैं।
हम्म। जी।
कि अब तो ऐसे तो चालीस हज़ार पचास हज़ार मंदिर है जो मुग़ल काल में तोड़े गए।
हम्म। हाँ।
अगर हम सबका हक मांगने लगेंगे तो कहीं ना कहीं कई सारी मस्जिदें तोड़नी पड़ेंगी।
जी।
आप मध्य प्रदेश का एक धार जिला है, वहाँ पे जाएंगे तो बाघ देवी का मंदिर होता था, सरस्वती जी का, उस पर ज़बरदस्ती मतलब उसी को स्ट्रक्चर चेंज कर दिया।
हम्म।
मैं जाके वहाँ पे खुद देख के आया हूँ, वहाँ पर भी इसी तरीके का डिस्प्यूट है। और भी बहुत सारे अटाला मंदिर है, वहाँ पर भी ज़बरदस्ती वाली इसी तरीके से मंदिर मस्जिद कर खड़ा कर दिया है।
हम्म।
तो इन लोगों का जो एक रहा है कि मंदिर को ध्वस्त करके और मस्जिद की स्थापना कर देना, ये आज से नहीं है। ये औरंगजेब के टाइम से जब हिंदुओं के ऊपर अत्याचार शुरू हुआ, उन्होंने उनका एक फरमान था औरंगजेब जी का कि बोले कि अगर आप इस्लाम धर्म ग्रहण करते हो तो ठीक है, नहीं तो सर तन से जुदा कर दिया जाएगा, या तो इस्लाम कबूल कर लो या तो मर जाओ।
हम्म। हम्म। जी।
तो ऐसे में बहुत सारे ब्राह्मणों को कुर्बानी देनी पड़ी। उसका तो एक था कि सवा मन जनेऊ तोलवाता था तब वो भोजन करता था, मतलब जनेऊ उनके उतर के आते थे जिनका सर तन से जुदा कर दिया जाता था।
हम्म।
तो आज भी वही आइडियोलॉजी है इनकी कि सर तन से जुदा कर देंगे। तो ऐसे लोगों से हम लोगों की लड़ाई है। कहीं ना कहीं हमने भी ऐसे कुछ केसेस इनके मतलब जो ग्रंथ हैं उस पर फाइल किया, तो इन्होंने हमारे खिलाफ में भी फतवे जारी किए कि हाँ इनका तरस मतलब तन सर से जुदा कर देंगे, हमारे खिलाफ में, पूरा न्यूज़ में।
हम्म। जी।
तो इनका आइडियोलॉजी वही है। ऐसे क्रूर लोगों से को सही दिशा में लाना कहीं ना कहीं सरकार का काम है, और उम्मीद है कि कहीं ना कहीं सरकार अगर ऐसे अच्छी आती रही तो ये लोग सही लाइन पे आएंगे।
आप इस मामले से जुड़े हैं, आपको क्या लगता है Gyanwapi का जो मसला है ये इसे कितने सालों में सॉल्व हो जाएगा ये, अगर देखा जाए तो, जिस रफ्तार से अभी केस चल रहा है कोर्ट में?
देखिए कोर्ट का देखिए अभी वो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में चल रहा है, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में चल रहा है अभी वो।
हम्म। ठीक है।
उसके बाद डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के जुरिडिक्शन के बाद उसमें भी कई सारे टेक्निकल पॉइंट होती हैं कि मान लिया सिंगल बेंच पे, फिर डीजे के यहाँ, फिर यहाँ वहाँ, तमाम सारे वहाँ पर भी प्रोसेस प्रोसीजर होते हैं, फिर हाई कोर्ट में आएगा, फिर सुप्रीम कोर्ट में आएगा।
हम्म। हाई कोर्ट में जाएगा ही जाएगा। हम्म हम्म।
तो ऐसे तो ऑलरेडी आपको पता है कि यहाँ से यहाँ आएगा, यहाँ से यहाँ आएगा, कितना टाइम लग सकता है।
हम्म।
एक तो टाइम का हम बता नहीं सकते कितना टाइम एग्जैक्टली कोर्ट में लगता है।
हम्म।
कोर्ट में तो मान लिया आज के डेट में अगर कोई बंदा केस फाइल करता है तो उसकी हो सकता है अगली पीढ़ी को जजमेंट करे, इतना भी ऐसा कोर्ट का सिस्टम है।
जी।
वो अपना एविडेंस सबमिट करेंगे, फिर वो सबमिट करेंगे, फिर वो, और वो लोग के पास सबूत नहीं होते हैं ज़्यादा, तो लोग क्या करते हैं, उनके पास एक डिले टैक्टिक है कि मतलब केस में भले हमें जीतूं या हारूं, डिले करवा दो।
हम्म। हम्म। डिले करते रहो आप। हम्म।
तो अगर किसी व्यक्ति को न्याय मिलने में अगर देरी हो रही है, तो मान लिया आपका, मान लिया आपको किसी ने थप्पड़ मार दिया, गाली दे दी, आपका कोई सामान छीन लिया, आपके घर में चोरी कर दी, आपको मान लिया चालीस साल बाद, पचास साल बाद आपको न्याय मिले कि हाँ ठीक है इन्होंने आपका सामान चोरी किया था, तो कहीं ना कहीं आपके साथ अन्याय ही हो गया वो।
हम्म। जी। इतना लंबा इंतज़ार।
इतना लंबा इंतजार के बाद जजमेंट मिलना तो कहीं ना कहीं एक मतलब न्याय संगत नहीं होता है।
हम्म।
तो वो लोग उस टेक्निक टेक्निक को अपनाते हैं कि कुछ नहीं, इनको देरी करा दो खूब ज़्यादा। तो उस को अपनाते हुए लोग कुछ नहीं करते हैं कि उसको कुछ अगर फाइल करना है तो टाइम से फाइल नहीं करते हैं, उसको देरी कराते रहते हैं।